Hello friends, welcome to Abhilasha's kitchen. मैं अभिलाषा शर्मा, अभिलाषा किचन में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। मटर का सीज़न अभी काफ़ी अच्छा चल रहा है और इस सीज़न में आलू मटर की सब्ज़ी तो आप लोगों के सबके घर में ही बनती होगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम आलू मटर की सब्ज़ी बना करके तैयार करेंगे, वो भी बिना प्याज, बिना टमाटर और बिना लहसुन के। और ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होती है। और हाँ फ्रेंड्स, अभी तक आपने अपने चैनल अभिलाषा किचन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप अपने चैनल अभिलाषा किचन को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करके बताएँ कि मेरी रेसिपीज आपको कैसी लगी। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आलू मटर की सब्ज़ी बनाना। नॉर्मली हम घर में क्या करते हैं कि आलू मटर की सब्ज़ी बनाने के लिए हम आलू की कटिंग करके और आलू मटर की सब्ज़ी बना लेते हैं, लेकिन आज हम थोड़ा सा यहाँ पर कुछ अलग स्टाइल में आलू मटर की सब्ज़ी बना करके तैयार करेंगे। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने छोटे वाले आलू लिए हैं। तो देखिए, ये मीडियम साइज़ के आलू हैं। यहाँ पर 250 ग्राम छिले हुए मटर लिए हैं। आप कोशिश यही करें कि आलू जितना हो उससे ज़्यादा क्वांटिटी के मटर हो, तो ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होती है। दो हरी मिर्च को मैंने यहाँ पे बारीक काट करके ले लिया है। एक इंच अदरक के टुकड़े को मैंने छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है। और ये जीरा है छोकन के लिए। सूखे इंग्रेडिएंट्स में हम यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे मैंने आधा चम्मच हल्दी ली है, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच यहाँ पर धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला, एक छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर। यही सब्ज़ी में बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो आप ये सब्ज़ी बनाने तो आप इस सब्ज़ी को बनाने के लिए काली मिर्च पाउडर और ये जीरा पाउडर है, ये दोनों इंग्रेडिएंट्स ये दोनों इंग्रेडिएंट्स बहुत ही ज़रूरी है। तो आप इन दोनों चीज़ों को ज़रूर ज़रूर लें। और ये मैंने एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है, इससे कलर बहुत ही अच्छा आएगा। और यहाँ पर मैंने इस वाली चम्मच से मेज़रमेंट लिया है, तो आप तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्च मसाले ले लीजिए। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और यहाँ पर थोड़ा सा हरा धनिया मैंने अच्छी तरीके से धो करके और काट के ले लिया है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम स्टार्ट करते हैं आलू मटर की सब्ज़ी बनाना। सबसे पहले क्या करेंगे कि हमने जो यहाँ पे आलू लिए थे उनको हम एक फोक से इस तरीके से इसमें होल कर लेंगे। सारे आलूओं में हम इस तरीके से एक फोक से हम इस तरीके से होल कर लेंगे। यहाँ पर इन सारे आलूओं को मैंने फोक से होल करके रख लिया है, तो आप इस तरीके से आलूओं को रख लें। तो इसके लिए हमें, हमने क्या किया है कि एक कुकर ले लिया है और गैस ऑन करके हम यहाँ पे दो बड़े चम्मच घी के कुकर में डाल देंगे।
तो देखिए यहाँ पर घी अच्छी तरीके से गर्म हो गया है। एक बार हमने यहाँ पर घी थोड़ा ज़्यादा लिया है, इसके बाद में हम घी थोड़ा कम कर लेंगे और इन सारे आलूओं को हम इस कुकर में डाल करके और अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। बादामी कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। जब तक आलू फ्राई हो रहे हैं, जब तक हम क्या करेंगे कि हम सब्जी के लिए मसाला तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर जो मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है वो हम एक बड़े बाउल में ले लेंगे। लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला हम इसमें अभी नहीं मिलाएँगे, जीरा पाउडर और ये काली मिर्च पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, नमक एक छोटा चम्मच यहाँ पर मैंने नमक लिया है। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। बीच बीच में आलू को भी चेक कर लें कि आलू अच्छी तरीके से फ्राई हो रहे हैं या नहीं। तो इन सभी मसालों को हम लगभग आधा कप पानी डालते हुए मिक्स कर लेंगे। इस सब्जी में हम टमाटर, प्याज किसी भी चीज़ का यूज़ नहीं कर रहे हैं। ये सब्जी बहुत ही टेस्टी बनकर के तैयार होगी। तो देखिए ऐसे कौन से मसाले हैं जिनसे कि इनका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। और ये गरम मसाला है जिसको यहाँ पर हम सबसे लास्ट में डालेंगे। इधर हम आलू को एक बार चेक कर लेते हैं। तो देखिए आप देख सक रहे हैं कि इनका बहुत ही सुंदर कलर आ गया है, बिल्कुल ब्राउन कलर के आलू हो गए हैं। हम एक नाइफ लेंगे और एक आलू को हल्के से नाइफ से दबाएँगे। तो देखिए बहुत ही इजीली नाइफ इसके अंदर जा रहा है, इसका मतलब आलू फ्राई होकर के तैयार हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और या फिर आप गैस की फ्लेम को एक बार बंद कर दीजिए और इनको एक प्लेट में निकाल लीजिए। और यहाँ पर इसमें घी थोड़ा ज़्यादा है तो हम घी को एक अलग कटोरी में निकाल लेंगे क्योंकि घी बहुत ज़्यादा है। जैसे आप ये सब्जी तेल में भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन इसमें घी का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो अब हमें क्या करना है कि घी हमारा गर्म है तो हम क्या करेंगे कि ये जो जीरा है वो हम इसमें डाल देंगे। जीरे को हम घी में डाल देंगे। और इंग्रेडिएंट्स में मैं आपको हींग का, हींग को बताना भूल गई थी, तो हम थोड़ी सी हींग भी डाल देंगे। साथ ही हम इसमें अदरक डाल देंगे और हरी मिर्च भी डाल देंगे। ये सब्जी बहुत ही इजी है, इसे बनाना तो बहुत ही आसान है और इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। तो आप ये सब्जी एक बार ज़रूर बनाइएगा और कमेंट करके बताइएगा कि ये सब्जी कैसी लगी। हरी मिर्च और जीरा फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि हमने जो ये मसाला बना करके रखा था उस मसाले को हम कुकर में डाल देंगे।
और एक बार हम इसे चला देंगे। मसाले को हम दो मिनट तक इसी तरीके से थोड़ा चम्मच से हिलाते हुए चलाते रहेंगे और इसे पका। तो आप देख सक रहे हैं कि यहाँ पे मसाला पक करके तैयार है। घी इसमें बिल्कुल ऊपर आ गया है, काफ़ी तरी आ गई है। तो अब हम क्या करेंगे कि गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और ये मटर जो है हमने छील करके तैयार कर रखे थे, उन मटर को हम इस मसाले में मिक्स करेंगे और इसे लगभग एक मिनट तक इसी तरीके से पका लेंगे। आप चाहो तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं। तो मैंने ये जो कटोरी में मसाला बना करके तैयार करा था, उसी कटोरी से मैं थोड़ा सा लगभग दो बड़े चम्मच पानी के डाल रही हूँ और इन मटर को हम अच्छी तरीके से एक बार मसाले में मिक्स कर लेंगे। मसालों की बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है, सब्जी की भी बहुत ही टेस्टी खुशबू आ रही है। ये सब्जी बहुत ही अच्छी बनकर के तैयार होगी, तो आप इसे ज़रूर बनाइए। मसाले और मटर को पकते हुए लगभग एक मिनट हो चुकी है। ये देखिए, मटर भी काफ़ी मुलायम हो गई है। देखिए, बहुत सुंदर लग रही है। आप देख सक रहे हैं कि ये सब्जी बहुत ही सुंदर लग रही है। तो अब हम क्या करेंगे कि मसाला भी अच्छी तरीके से पक गया है और मटर भी हल्के से मुलायम हो गए हैं। तो अब हमें क्या करना है कि हमने जो ये आलू फ्राई करके रखे थे वो हम इस सब्जी में मिक्स करेंगे और इसे एक मिनट तक आलू को भी बिल्कुल अच्छी तरीके से मसाले में मिक्स कर लें, जिससे कि आलू के अंदर तक भी मसाला अच्छी तरीके से जा सके। देखिए, यहाँ पर मैंने गैस की फ्लेम को बिल्कुल मीडियम कर रखा है और मंदी मंदी आँच में हम आलू में और मटर का, आलू और मटर में मसाला बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। आप अगर इस सब्जी को इसी तरीके से ड्राई खाना पसंद करते हैं तो आप इस सब्जी को इसी तरीके से ड्राई रखें, नहीं तो आप अगर थोड़ी सी तरी खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिए। देखिए, आलू बिल्कुल अच्छी तरीके से मसाले में मिक्स हो चुके हैं। तो यहाँ पर मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूँगी। तो यहाँ मैं इसमें आधा गिलास पानी डाल लेती हूँ, जिससे कि सब्जी बहुत ही अच्छी तरी वाली बनकर के तैयार होगी। और हम क्या करेंगे कि हम सिर्फ एक सीटी कुकर की लेंगे, क्योंकि मटर भी हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं और आलू ऑलरेडी ही सॉफ्ट हो गए हैं। तो हम एक सीटी ले लेते हैं। तो यहाँ पर एक सीटी आ चुकी थी और लगभग कुकर का प्रेशर खत्म हो गया है। हम कुकर खोल के चेक करते हैं।
मैंने गैस को बंद कर दिया है। वाह देखिए बहुत ही सुंदर सब्ज़ी बनकर के तैयार है। ये देखिए बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनकर के तैयार हुई है। अब हमें क्या करना है कि हमने जो यहाँ पे गरम मसाला लिया था, जो हमने मसालों के साथ मिलाया नहीं था, तो हम गरम मसाले को सब्ज़ी में डाल देते हैं। साथ ही थोड़ा सा हरा धनिया भी हम सब्ज़ी में डाल देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी आलू मटर की सब्ज़ी बनकर के तैयार है। अब हम इसको सर्विंग प्लेट में डालेंगे। ऊपर से गार्निशिंग के लिए हम इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है आलू मटर की बहुत ही लजीज सब्ज़ी, जिसे कि इस सब्ज़ी के आगे हलवाई भी फेल हो जाएँगे। आप ज़रूर इस सब्ज़ी को बना करके और खा करके फिर आप कमेंट करके बताइएगा कि ये सब्ज़ी आपको कैसी लगी। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप इसे ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और अपने चैनल अभिलाषा किचन को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you.
Screen के बीच में जो मेरी फ़ोटो आपको दिख रही है, उस पर क्लिक करके मेरे चैनल अभिलाषा किचन को सब्सक्राइब ज़रूर करें। यह बिल्कुल फ्री है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you.